हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम लोग भारत सरकार के आगामी लक्ष्यों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये जो आज का सेशन है मैंने इसलिए प्लान किया क्योंकि इससे क्वेश्चंस UPTET में भी, यूपीपीसीएस में भी देखने को मिले थे और वीडियो का जो एग्ज़ाम हुआ था अगस्त में वहाँ पर भी इससे क्वेश्चंस आए हुए थे। तो मुझे लगा कि अगर मैं हम लोग इसको पढ़ेंगे तो हमारा Super TET में एक से दो नंबर का जो एक से दो नंबर आपको हेल्प करेगा ये, और KVS में भी आपको हेल्प करेगा। ये जो आज का हमारा वीडियो है वो आपको हेल्प करेगा Current affairs वाले पोर्शन में। तो ये जो हमारा जो आज का टॉपिक है वो Current affairs से जुड़ा हुआ है और भारत सरकार के आगामी लक्ष्य, ये जो लक्ष्य है भारत सरकार के 2025 तक, आ, मतलब जब जो भी एग्ज़ाम होगा वहाँ पे ये आपको लक्ष्य जो है वो पूछे जा सकते हैं। मतलब जहाँ तक ये लक्ष्य रखा गया है उस उस वो ईयर आने तक ही ये लक्ष्य आपसे पूछे जा सकते हैं। तो मुझे लगा कि अगर आप लोग एक बार इन लक्ष्यों को याद कर लेंगे तो आपको Super TET में भी हेल्प हो जाएगी और अगर आप कोई और एग्ज़ाम देना चाहते हैं वन डे एग्ज़ाम, वहाँ पर भी आपको ये हेल्प करेगा जहाँ पे Current affairs का पोर्शन आता है। तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भारत सरकार के आगामी लक्ष्य क्या हैं। आज का जो हमारा ये सेशन है वो काफ़ी छोटा होगा और कल के वीडियो में हम लोग इसका पार्ट टू लेकर आएंगे। आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे दिए गए लिंक को अगर फॉलो कर लेंगे तो आपको पीडीएफ वहाँ से मिल जाएगी। और हम लोग देखते हैं कि भारत सरकार के आगामी लक्ष्य क्या-क्या हैं, भारत सरकार ने आने वाले समय में क्या-क्या लक्ष्य रखे हैं, तो हम लोग उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और ये आज पार्ट वन है, कल के वीडियो में हम लोग पार्ट टू देखेंगे। आज का जो हमारा सेशन है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आप, आप, आप लोगों के लिए, अगर आप Super TET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर KVS के लिए या फिर कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जहाँ पे Current affairs आता है, चूँकि वन डे एग्जामिनेशन होता है, वहाँ पे आपको डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं और आपको ना अगर याद नहीं होगा तो आपसे आपका एक फ्री का नंबर चला जाए। तो हम लोग आगामी लक्ष्यों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो अगर हम देखें कि पहला लक्ष्य अगर हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो क्या है, तो 2020 तक 2020 तक भारत सरकार का क्या लक्ष्य था। मे बी कि इससे क्वेश्चन ना भी पूछा जाए लेकिन पूछा भी जा सकता है। जो भी एग्जाम 2021 में कंडक्ट कराए जा रहे हैं वो उसमें पूछे जा सकते हैं, क्योंकि बहुत एक साल का Current affairs पूछा जाता है पिछला, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछ सकते हैं। तो इसलिए मैंने 2020 को भी यहाँ पे इंक्लूड कर लिया था। तो भारत सरकार के आगामी लक्ष्यों में 2020 की अगर हम बात करें तो 2020 में जब बस एक ही लक्ष्य बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था, उसको मैंने यहाँ पे लिया है। तो ये है कि one one nation one ration card, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड को पूरे देश में लागू करने का भारत सरकार का लक्ष्य था 2020 तक।
अब वो प्राप्त करने में कितना सफल रह पाई या नहीं रह पाई, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे वनडे एग्जामिनेशन के लिए। तो भारत सरकार के आगामी लक्ष्यों में 2020 तक का जो सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य था वो था कि एक राष्ट्र एक राशन कार्ड पूरे देश में लागू करने का लक्ष्य, one nation one ration card. तो आपको ये अच्छे से याद रखना है कि 2020 तक भारत सरकार का जो लक्ष्य था एक राष्ट्र एक राशन कार्ड का लक्ष्य था, इसे पूरे देश में लागू करने का लक्ष्य था, ठीक है। और अगर हम दूसरा देखें कि हमारा दूसरा लक्ष्य क्या था, तो हमारा दूसरा लक्ष्य अगर हम अब हम 2022 के बारे में देखने वाले हैं। आज के सेशन में हम सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण लक्ष्य है वो दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार बाईस में है और 2025 में है। तो आज हम लोग 2022 और 23 के लक्ष्यों को देखेंगे और कल हम लोग 2024 और पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस के लक्ष्यों को हम लोग कल देख लेंगे, ठीक है। तो आज के सेशन में हम लोग देखते हैं कि भारत सरकार के आगामी लक्ष्य क्या-क्या हैं। तो 2022 का जो भारत सरकार का लक्ष्य था, लक्ष्य है मतलब था नहीं है, है जो लक्ष्य है वो है किसानों की आय को दुगना करने का लक्ष्य। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि किसानों का बहुत ज़्यादा विरोध चल भी रहा है और कोई भी एग्जामिनेशन होगा और वैसे भी विरोध ना भी चल रहा होता तो भी, तो भी किसानों से क्वेश्चन, एग्रीकल्चर से क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो एक उसमें से मुझे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा कि किसानों की आय को दुगना करने का जो लक्ष्य है वो 2022 तक रखा गया है और आपसे ये नॉर्मली किसी भी एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आपको ये अच्छे से याद करके रखना होगा कि किसानों की आय को दुगना करने का भारत सरकार का लक्ष्य कब तक का है, तो 2022 तक का है। 2022 तक का भारत सरकार का किसानों की आय को दुगना करने का लक्ष्य है। तो मैंने आपको पिक्टोरियल फॉर्म में यहाँ पे दिखाने की कोशिश की है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए जी। और अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है <clears throat> दो हज़ार बारह, दो हज़ार बाईस का ही अगला लक्ष्य क्या है, तो वो है देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का लक्ष्य। देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का जो लक्ष्य है वो भी भारत सरकार का 2022 तक है। सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब अगर कोई भी ऐसी प्लास्टिक की वस्तुएं जो हम एक बार यूज़ करके फेंक देते हैं, उनका हम दोबारा यूज़ नहीं करते, तो वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक में आती हैं। जैसे कि पानी का बॉटल हो गया, हम लोग पानी पी के फेंक देते हैं, या फिर पॉलीथीन हो गया, मतलब यहाँ पे मैंने यहाँ पे पिक्चर में दिखाने की कोशिश की है, कॉफ़ी कप हो गया, और जो प्लास्टिक के चम्मच होते हैं, प्लेट हो, होते हैं, ये सब जो होते हैं वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक में आते हैं, एक बार हम यूज़ करके उसे फेंक देते हैं। तो इसे कम करने के लिए, क्योंकि इससे प्रदूषण बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो देश को सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्त करने का जो लक्ष्य रखा गया है भारत सरकार का, वो 2022 तक का रखा गया है। तो ये भी सेशन, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि पर्यावरण से, प्रदूषण से क्वेश्चंस हमेशा आते हैं और वहाँ पे ये क्वेश्चन आपको हेल्प करेगा और ये करंट अफेयर का ये पार्ट भी है। तो देश को सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्त करने का भारत सरकार का लक्ष्य 2022 तक का है, तो आपको इसे भी बहुत अच्छे से याद रखना है। और अगला है <clears throat> 2022 का अगला लक्ष्य क्या है? तो सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य। भारत सरकार का सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य कब तक का है? तो 2022 तक का है। मैंने यहाँ पे पिक्चर भी ऐड कर दिया है आवास हाथों में, ताकि आवास उपलब्ध कराया जा रहा है इस तरीके से। तो सबके लिए आवास मुहैया कराने का जो भारत सरकार का लक्ष्य है वो भी 2022 तक का है। आपने देखा होगा कि बहुत लोगों को आवास सरकार की तरफ से मिला भी है। तो उस तरीके से जिनके पास घर नहीं है उनको घर देने का जो ये लक्ष्य है सरकार का 2022 तक का है। तो सबके लिए आवास मुहैया कराने का भारत सरकार का लक्ष्य 2022 तक का है। ये भी हमें अच्छे से याद रखना। 2022 तक का भारत सरकार का क्या एक अगला लक्ष्य क्या है? तो हर घर को बिजली और एलपीजी, ठीक है, हर घर को यहाँ पे दोनों ही पॉइंट आपको याद रखने हैं। हर घर को बिजली भी उपलब्ध करानी है, हमें बिजली भी उपलब्ध करानी है और एलपीजी कनेक्शन भी उपलब्ध कराना है। तो हर घर को बिजली और एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने का जो भारत सरकार का लक्ष्य है वो भी 2022 तक का रखा गया है। यहाँ पे मैंने एलपीजी का मतलब ये गैस सिलेंडर का पिक्चर भी ऐड किया है। तो यहाँ पे आपको एलपीजी के साथ साथ बिजली भी है, ठीक है। यहाँ पे एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराना हर घर तक, हर परिवार तक और बिजली उपलब्ध कराने का जो भारत सरकार का लक्ष्य है वो 2022 तक है और हमें एकदम अच्छे से याद रखना है। और एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने का जो हमारी एक योजना है उज्ज्वला योजना, उसके उसके थ्रू इस पर काम हो रहा है। तो उज्ज्वला उज्ज्वला जो योजना है उसके थ्रू एलपीजी कनेक्शन घर घर में बांटे जा रहे हैं। तो ये भी भारत सरकार का एक लक्ष्य है कि हर घर में बिजली पहुँचाई जाए और हर घर में, हर घर और परिवार में एलपीजी कनेक्शन को उपलब्ध कराया जाए। तो इसका भी लक्ष्य भारत सरकार का 2022 तक का है और आपको ये एक नंबर में डेफिनेटली हेल्प करने वाला है, क्योंकि मैंने इससे क्वेश्चंस यूपी पीसीएस में भी देखे हैं और वीडियो के भी एग्जाम में देखे हैं और Super TET भी Super TET में भी क्वेश्चंस आते ही आते हैं करंट अफेयर से। और अगला है कि 2022 तक का सरकार का अगला लक्ष्य क्या है? तो वो है कि सभी गांव को ब्रॉडबैंड से जोड़ने का लक्ष्य। सभी गांवों को ब्रॉडबैंड से जोड़ने का जो लक्ष्य है वो सर, भारत सरकार का 2022 तक का है, क्योंकि इस समय आ, हमारा जो सिचुएशन चल रही है कोविड नाइन्टीन में, ये ऑनलाइन दौर शुरू हो चुका है और बहुत मतलब मुझे नहीं लगता कि कोविड नाइन्टीन के आने से, उसके पहले से भी 2016 से बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है ये। तो 2016 से अगर हम 20 से 21 तक में देखें तो बहुत ज़्यादा ऑनलाइन चीज़ों का प्रसार शुरू हुआ है। तो भारत सरकार के आगामी लक्ष्यों में 2022 तक सभी सभी गांव में को ब्रा को ब्रॉडबैंड से जोड़ने का भी लक्ष्य बनाया गया है और सरकार को मतलब लक्ष्य पा लेना है 2022 तक। तो 2022 तक सभी गांव को ब्रॉडबैंड से जोड़ने का लक्ष्य है 2022 तक, हमें ये याद रखना है। और अगला अगला है, लास्ट है आज का, दो हज़ार तेईस तक का भारत सरकार का एक महत्वपूर्ण लक्ष्य 2023 का सिर्फ एक ही है कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को पूरा करने का लक्ष्य। दिल्ली दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को पूरा करने का जो भारत सरकार का लक्ष्य है वो 2023 तक का है। ये हमें अच्छे से याद रखना है क्योंकि 2023 में बहुत ज़्यादा लक्ष्य इंपॉर्टेंट है नहीं, सिर्फ एक ही लक्ष्य ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे यहाँ से बन रही है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे ऐड भी किया है कि दिल्ली, यहाँ पे ये दिल्ली है और यहाँ पे ये मुंबई है। तो ये जो एक्सप्रेस वे बन रही है इसको मतलब अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसको पूरा करने का लक्ष्य जो रखा गया है ये दो हज़ार ये दो हज़ार तेईस तक का लक्ष्य जो भारत सरकार का रखा गया है। तो ये हमें बहुत अच्छे से याद रखना है। जितने भी लक्ष्य के बारे में मैंने आपको बताया उन सारे लक्ष्यों को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। तो 2023 तक दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। और 2022 के मैंने आपको आ, सारे बता दिए, तो आपको बहुत अच्छे से इसको क्लियर करके रखना है। और आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं, आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं। Thanks for watching. आप हमारे वीडियोस को लाइक करें क्योंकि लाइक्स बहुत कम आती हैं, उसके अलावा शेयर भी करें और कमेंट भी कर सकते हैं, आप अपनी सजेशंस भी दे सकते हैं मुझे वहाँ पे। और उसके अलावा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। अगर आपको हमारी वीडियोज़ यूज़फुल लगती हैं कि आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प कर सकती हैं तो आप हमारे वीडियोज़ को आ, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thank you so much.